हेलो गाइस तो welcome back to my channel. आज मैं आपके लाया हूँ एमजी की COMET. तो ये इसकी फ्रंट की लाइट है जो लंबी है पूरी, ये इसके हेडलैम्प हैं दो दो अंदर के, और इसकी टेल लाइट ये रही। और इसके टायर टायर बारह इंच के हैं और टायर देखने में अट्रैक्टिव हैं, बट एलॉय नहीं है इसमें। और इसका इंडिकेटर, साइड का इंडिकेटर जो है वो थोड़ा अट्रैक्टिव है। तो हमारे यहाँ इंडिया में अब से सबसे पहली एसयूवी है जो सबसे चीपेस्ट है, सबसे कम रेट में जो एसयूवी वो मिल रही है हमें एमजी की गाड़ी, वो सबसे छोटी और सबसे अच्छी गाड़ी मुझे तो अट्रैक्टिव लग रही है। बाकी और मैं आपको बताता हूँ। अब ये इसके पीछे के लैंप है, वो है हेडलाइट। तो बात करते हैं इसके पीछे की लाइट की, तो पीछे की लाइट थोड़ी है ऐसे अट्रैक्टिव सी, और ये इसके पूरी लाइट है जो लंबी खींच के दे रखी है, बढ़िया लग रही है एकदम। और ये हमें एमजी की बैजिंग मिल जाती है और COMET लिखा हुआ, इंटरनेट इनसाइड, जिसमें कि फोर जी सिम लगती है। और ये हमारी वही लाइट आ गई पीछे से। और साइड में इसका इलेक्ट्रिक का लिखा हुआ है कि इलेक्ट्रिक है ये। और मैं आपको साइड लुक दिखाता हूँ इसकी कैसी अट्रैक्टिव लगती है, ये देखो। और जैसे इसमें बंदा बैठा है, अभी आप देख भी पा रहे होंगे, इसमें वो भी काफ़ी अच्छे से बैठा है, स्पेस दिख रहा है देखो अच्छे से, ठीक है। और ये इसकी साइड से सिल्वर की बैजिंग आ रही है, इतनी अच्छी लग रही है, अट्रैक्टिव। और फ्रंट से लुक इसकी ऐसी है, बढ़िया लग रही है एकदम भाई। इस बजट में मैं तो कहूँगा ये गाड़ी बहुत अच्छी है, ठीक है। अब मैं आपको इसका इंटीरियर दिखाता हूँ खोल के। ये गेट इसका खोला, अट्रैक्टिव सा लगता है इसका गेट खोलने में, हैंडल भी, और कोई वो नहीं लगता बुरा इस प्राइस रेंज में, मैं तो कहूँगा। और इसकी वाइट लेदर फिनिशिंग है, और इसके आप ये देख सकते हो स्पीकर है यहाँ पर, और ये डोर ओपन करने का हैंडल। और ये आप देख सकते हो इसका स्टीयरिंग कितना अट्रैक्टिव लग रहा है, मतलब मतलब ये मैं आपको चाबी बंद दिखाता हूँ, अभी बंद हो गई, एलईडी चल रही थी वरना इसमें। इसकी डिस्प्ले काफ़ी बड़ी है, अट्रैक्टिव है, मतलब इस रेंज में काफ़ी गाड़ियों में ये चीज़ नहीं आती, इस इन्होंने दे रखी है एमजी वालों ने। और इसमें स्पेस काफ़ी है, बैठने के बाद तो ये नहीं लगता कि स्पेस कम है, बाहर से तो लगता है, देखो फील, मेरे को तो फील आती है, हैं। और ये आपके न्यूट्रल, रिवर्स वगैरह ये सब लगाने के मोड है इसमें। और पीछे भी दो बंदे बैठ सकते हैं, जैसा कि हमने ल-, मुझे लगा था कि दो ही बंदे बैठ सकते हैं खाली इस गाड़ी में, बट पीछे भी दो बंदे बैठ सकते हैं इसमें। और ये सीट, बट इसमें ये है कि एक ही गेट से आ, सीट को डाउन करने के बाद जब बैठ सकते हैं पीछे। और आपको बूट स्पेस काफ़ी मिल जाता है अगर आप इसको सीट नीचे करते हैं तो। सीट ऊपर करेंगे तो आप बंदे बैठा सकते हैं दो, और, और जो कि अच्छा है, चार के लगती नहीं थी मुझे, चार बंदे बैठ पाएंगे, बट चार बंदे बैठ सकते हैं इसमें। मैं आपको दिखाता हूँ इसका स्टेयरिंग, स्टेयरिंग बहुत ही अट्रैक्टिव है, इतना अच्छा लग रहा है ना, ग्रे फिनिश और वाइट फिनिशिंग में। ये एमजी का यहाँ पे वो मिल जाता है लोगो। और इसकी डिस्प्ले देखो कितनी अट्रैक्टिव है, मैं दिखाता हूँ आपको, ये देखो काफ़ी अट्रैक्टिव लगती है। उसके नीचे ये एसी कंट्रोल्स वगैरह हैं और अ, सब चीज़। और, और इसमें डॉक्यूमेंट वगैरह है होल्ड करने के लिए यहाँ पे स्पेस दे रखा है, फ़ोन वगैरह रखने के लिए। और तो बात करते हैं इसके फीचर्स की, तो ये स्लो चार्जिंग है, सात घंटे में पूरी बैटरी इसकी चार्ज होती है। उसके बाद कंपनी तो क्लेम करती है 230 किलोमीटर की रेंज, बट मैंने जितना कस्टमर से रिव्यू लिया है वो 200 किलोमीटर बता रहे हैं, ठीक है। और तो बात करते हैं इसके स्पेसिफिकेशन वगैरह इसकी। तो इसकी बैटरी है 17.3 किलोवाट आवर की, मोटर टाइप है इसकी 40.1 bhp और ये है जो इसकी मैक्स पावर है, हॉर्स पावर जो है 41.42 bhp power है। इसका मैक्स टॉर्क 110 एनएम टॉर्क है, जो कि वेन्यू और ह्युंडई के वेन्यू से बहुत ज़्यादा है, नब्बे के अस्सी के आसपास देता है वो। और इसकी रेंज जो कंपनी क्लेम करती है वो 230 किलोमीटर करती है, जबकि इसकी जो रेंज है वो कस्टमर के थ्रू मैंने सुना है काफ़ी 200 किलोमीटर है। और चार्जिंग टाइम जो मुझे लगा वो बहुत ज़्यादा है, सात घंटे का, मतलब फास्ट चार्जिंग नहीं है इसमें। और ट्रांसमिशन टाइप है ऑटोमेटिक ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन टाइप है। और बात करते हैं इसकी फ्रंट सस्पेंशन की, तो एम सी पैरसन स्टल्ट के इसके सस्पेंशन है और स्टेयरिंग टाइप है इलेक्ट्रिक, स्टेयरिंग कॉलम है टिल्ट एंड टर्निंग रेडियस जो है इसका 4.2 है। फ्रंट में आपको ब्रेक की टाइप जो मिलती है वो डिस्क मिल जाती है और रियर ब्रेक जो मिलती है आपको वो ड्रम ड्रम की मिलती है नॉर्मली। तो बात करते हैं गाड़ी की लेंथ की। गाड़ी की लेंथ है two ninety seven four millimetre और विड्थ है इसकी one five zero five millimetre and height है इसकी one six four zero millimetre और सिटिंग कैपेसिटी इसकी चार बंदों की है। व्हील बेस जो है इसके two zero one zero millimetre के हैं। कार्ब्स वेट जो है इसका आठ सौ पंद्रह के जी है। और नंबर ऑफ़ डोर्स मैं आपको बता दूं उसमें दो ही हैं खाली, बस यही मुझे इसका ड्रॉबैक लगा। चार दे तो बहुत अच्छा रहता। बाकी कंपनी के ऊपर है, कॉस्ट कटिंग तो आजकल दुनिया करती है, आपको पता ही है, हर कंपनी कर रही है। और बात करते हैं इसकी चार्जिंग पॉइंट की, तो फ्रंट से पुश करना होता है और प्रेस करके जब उसके बाद इसका ढक्कन खोलना होता है। ढक्कन खोलने के बाद इसका आपका चार्जिंग पॉइंट लगाना होता है। और आप नॉर्मली इसको पेट्रोल पंप के आसपास चार्ज मत करना क्योंकि वहाँ फास्ट चार्जिंग होती है। तो कमेंट करके बताएं गाइस आपको कैसी लगी।